दिनांक 25 मई 2023 को उत्तर प्रदेश शाषन में अपर मुखे सचिव के दरा महानिदेशक, स्कूल सिक्षा, समस्त मंडल आयुक्त, सिक्षा निदेशक, समस्त जिला दिकारी, समस्त मंडलीय संयुक्त सिक्षा निदेशक और समस्त जिला विद्याले निरिक्षा को एक पत्र लिखा गया है संस्कृत सिक्षा अनुभाग मादमिक सिक्षा अनुभाग नौ के संदर में विशय आप देख सकते हैं और शाश के साहता प्राप्त संस्कृत मादमिक विद्यालेओं एवं राज की संस्कृत विद्यालेओं में सैक्षडिक सत्र 2023-2025 गृष्ण काल्स की आवधी को छोड़ करके अथवा नियमित चैनित सिक्षोकों के आने तक जो भी पहले हो नितांत और अस्थाई रूप से मांदे पर सिक्षोकों की विवस्ता किये जाने के संस्कृत मादमिक विद्यालेओं में टीचर्स की एड़ॉक बेसिस पर यानि कि आप सम्विदा कह सकते हैं सम्विदा आधारित भरती होने जारी है मांदे आधारित भरती होने जारी है उसके संस् 30 माई 2023 तक की तिथी निर्धारित की गई है 3 जून 2023 को समाचार पत्रों में ये विग्यापन फॉर्मेट को तोर पर प्रस्तूत कर दिया जाएगा और 19 जून 2023 तक आवेदन पत्र प्राप्त करने की अंतिमति थी तथा उसकी चाया प्रती जिला विद्याले नरिक्षक को इमेल आईडी पर भेजने की होगी इसके अलावा 24 जून 2023 तक आवेदन पत्रों की स्कूरूटनी की जाएगी 6 जुलाई 2023 तक साक्षातकार यानि की इंटर्व्यू लिया जाएगा और इसके अलावा 16 जुलाई 2023 तक परिडाम प्रकाशित कर दिया जाएगा और न्योकती पत्र वित्रित कर दिया जाएगा और 31 जुलाई से चैनीत अभीरतियों को संस्थान में योगदान कराया जाएगा तो ये एक सिर्फ इंटर्व्यू बेस वैकेंसी है जिसमें आप इन विद्यालियों में एड होक बेसिस पर सर्विस दे सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भगवान करें आपका दिन शुब्भ